कई बार सुना था कि जंगल में मंगल होता है लेकिन ऐसा महसूस तब हुआ जब मैंने मुकुंदरा देखा मैं सोचता था कि सिर्फ इंसान ही मेल मिलाब जानते होंगे लेकिन मैंने यहां के हैंगिंग ब्रिज को 14 नैशनल हाइवेज से मिलाते देखा मैंने सुना था कि वादियां बहुत व्यांगम होती हैं लेकिन मैं तब हैराम रह गया जब मैंने गरडिया महादेव को इतने खरीब से देखा मैंने देखा कि जबाहर सागर डैम बाहें खोल कर चंबल के पानी को खुद में समेट लेना चाहता है मैंने देखा कभी खौफ का नाम रही ये चंबल घाटियां आज खुबसूरती का पैगाम दे रही हैं मैंने देखा कि कैसे चंबल और एरो नदी मिलकर टाइटेनिक सा संदर आईलैंड बना रही हैं मैंने देखा कि जावरा टापू पर जल का राजा बेखौफ होकर अपनी बादिशाहत पर इतराता है मैंने देखा कि सेलजर की ये खामोश गाटियां कैसे टाइगर की दहार से गूंज उठती हैं मैंने देखा कि व्यू पॉइंट के नजारों में खुद्रत की नेमत कितनी खुबसूरत नजर आती हैं ना जाने कितनी बार मिरा मन इन अंदेखे जंगलों को निहारते ही रह गया ना जाने कितनी ही बार मिरा मन इन निरीह जानवरों पर ठहर सा गया बारोली के इस खंडित मंदिर की खुबसूरत इस्थापत्यकला ने मुझे अपना मुरीद बना लिया इस प्राचीन कि भूज़ि कर और मैं आद अधात्यक्रून अधापत्यक्त में तुक्त पत्रीले रास्तों से गुजर कर जब मैं प्राचीन आधा प्राचीन और मिस गिए गुज़र्चीन प्लीटेश्त रावठा महल पहुंचा, तो इसके गौरों मई अतीत में खो गया। यहां के तालाबों में जानवर, साल भर पानी में अटखेलियों का लुद्फ उठाते हैं। सावन भादू डैम के इस खुले पन में सैकड़ों परिंदे दूर देशों से छुट्टियां मनाने आते हैं। मैंने यहां वो ग्रास लैंड भी देखी, जिसे देश की लॉर्जस्ट ग्रास लैंड होने का खुद पर जरा भी गुमान नहीं था। क्यान यहां। कि विना ने हुवाले गाग्रोन फोड की भव्यता देखकर लगा। मानू, खूपसूर्ती का कोई रूप होता, तो शायद वो कुछ ऐसी ही दिख थी। इसलिए आहू और काली संध नदी इसे अपने जल से इतना सजदा करती होंगे। मुकुंदरा में मैंने चंबल देखी और जंगल देखा। कुद्रत देखी तो करिश्मा भी देखा। हर्याली देखी तो पत जड़ भी देखा। यहां जंगल देखा और जीवन भी देखा। जैसा मुकुंदरा मैंने देखा, क्या आप भी देखना चाहेंगे वैसा। वेल्कम टू दा मुकुंदरा हिल्स टाइगर रिजर्ब। नेचर अलोंग विद एडवेंचर। झालरा चाहेंग झालर June अुष्ड़ब! झाल झाल झाल